नमस्कार मेरे प्यारे दोस्तों आप सभी का स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल होटी कल्चर इंसाइकलोपीडिया में और हमारी नर्सरी पलवल फ्रूट नर्सरी में दोस्तों उत्तर भारत की अंगूर की अधियां आप सभी को पता हमारे YouTube चैनल पर बहुत सारी वीडियो आपको बताते रहें दिखाते रहें कौन कौन सी हैं और क्या उनकी की अलग हैं दक्षिन भारत की अलग हैं दोस्तों घोतर भारत हैं अगर लगाना veux et अगर और या फिर आप राजिस्तान मद्यश्म का पडेश में लगाना चाहते हैं तो आप हमसे संपर्क कीजिए हमारे 941304 दोस्तों आज मैं आपको अपनी नसरी के अंदर लेका है और उसमें कैसे पौधे हैं हम कैसे उगाते हैं डिजिस फ्री दोस्तों क्लोन उनके कैसे हैं दोस्तों आपको मैं गारंटी देता हूं आप पूरे भारत में कहीं से संपर कीजिए आपको इस क्वालिटी के जो क्लोन है वो आसानी से नहीं मिलेंगे और आपको जो वेराइटी हम बताते हैं वही देते हैं और उनकी क्वालिटी कैसी होती है दोस्तों वही मैं दिखा रहा हूं दोस्तों देखिए दोस्तों यह हैं हमारे अंगूर के पौदे जो हम पौली हाउस और नेट हाउस के अंदर उगाते हैं और उनकी क्वालिटी कैसी है हम कैसे उगाते हैं यह और देखे दोस्तों, disease-free कैसे होते हैं पौदे? अंगूर के disease-free पौदे हैं, हर पौदे को हम stacking कर रहे हैं, उनको बास लगा रहे हैं, यदि आप हमसे पौदे अभी खरीदना चाहते हैं, तो आप हमारी nursery पर आकर हमसे पौदे purchase कर सकते हैं, और यदि आप हमारी nursery पर नहीं आ परकार की कोई बीमारी नहीं, बहुत ही बैतरीन किलोन है, ये तो पौली हाउस के पौदे जो मैं दिखा रहा हूं, अम मैं दिखाता हूं इसके साइड में, नेट हाउस में जो गाए हुए पौदे हैं, बहुत ही बढ़िया, दोस्तों ये है green said net house, दोस्तों इसमें हमने ल को बताया हम करते हैं, दिसंबर में जो dormancy में आ जाते हैं, जब ये पौदे तब करते हैं, और मैं आपको जो दिखा रहा हूं, दोस्तों सभी पौदे, क्लोन हैं, हमारे पास ग्राफ्टिंग भी हैं, दोस्तों क्लोन ऐसा वैसा क्लोन नहीं, बहुत ही रिच वाले क्लोन है हमारे पास हैं, रिसर्च के क्लोन वो पौदे होते हैं, जब हम पौदे उगाते हैं और उन पर रिसर्च करते हैं, और उनसे जो भी रजल्ट आते हैं, तब हम आपको दिखाते हैं कि कैसे रजल्ट हैं, उनसे ही हम पौदे निकालते हैं, दोस्तों ये है रेड फ्लेम का प प्रकार से हम इनको maintenance करते हैं बहुत ही ख्याल रखते हैं दोस्तों बच्चे की तरह इनका ख्याल रखते हैं दोस्तों सभी पहुत ही अच्छे से रखते हैं ताकि आपके पास disease-free पौदे जाएं जब आप परचेज करें कोई भी अंगूर का पौदा कोई जरूरी नहीं है हम जब आप अंगूर के पौदे खृँद रें तो अंगूर के पौदे बेचने का लाइसेंस है या नहीं उसके बाद देखें उसके पास जो वेराइटी वह आपको बेक रहे हैं दोस्तों अगर उसके पास मजर प्लांट नहीं है तो वह बंदा थर्ड़ पार्टी से वह तो क्या गारणंटी है कि वो muggye original दे रहा है के नहीं दे रहा है जबकि हमारे पास सभी वेराइटी के mother plant हैं और हम आपको mother plant की performance तक दिखाते हैं कि वो कैसी performance कर रहें peroot quality क्या है वो सारी जान्कारिय आपको देते हैं और उनीinkλानी से हम आपको पौद्दें पैयार करकर देते दोस्तों आप निश्चिंत हो सकते हैं कि जो आपने पौदा पर्चेज किया है अगर रेड फिलेम किया है तो आपको रेड फिलेम मिलेगा और उसकी क्वालिटी क्या होगी यह आप निश्चिंत आख मीच कर पौदे पर्चेज कर सकते हैं परंतु जो आप तहीं और से पौदे खरीजते हैं तो कहीं बार ऐसा होता पौदे मिक्सिंग रहती है या कहीं और से लिए उनके क्लोन अच्छे नहीं है सबसे बड़ी बात दोस्तों अंगूर में है कि क्लोन का अच्छा ना होना दोस्तों जैसा कि आप सभी को पता होगा मैं अपनी आनी वी का पौदा नहीं उगेगा और उसमें फ्रूट क्वाल्टी अच्छी नहीं आएगी तो दोस्तों अगर आप पौदा पर्चेज करते हैं तो इन सभी बातों का ध्यान रखें और तब पौदे खरीदें धन्यवाद दोस्तों